दोस्तो अगर आप है कार के शौकीन और महंगी महंगी कारों को देखकर आपका दिल भी लल चाता है और बस उसे खरीदने को चाहता है तो आप एक दम सही जगा आए है क्योंकि आज हम आपको यहाँ एक नहीं दो नहीं बलकि पूरी दस दस कारों के बारे में बताएंगे और नहीं बहतरीन फीचर्स जो आपको इनका फैन बनाने में एक मिनिट भी नहीं लगाएंगे तो अब देरी ना करते हुए चलिए जानते हैं इन लक्शूरियस कार्स के बारे में सबसे पहले हम बात करेंगे एक ऐसी कार के बारे में जो रोड पर उदरते ही लोगों का ध्यान अपनी तरफ खीच लेती है हर कोई बस इसे देखता ही रह जाता है हम बात कर रहे हैं फेरारी पिनिन फेरीना सर्जियो की जिसका अट्राक्टिव रेड कलर और सेक्सी डिजा और इसे खरीदना सब की बस की बात भी नहीं ये कार 0-62 माइल्स पर आवर सिर्फ 3.4 सेकिंड में पिक अप लेती है और हवा से बात करती इस गाड़ी की रफतार 200 माइल्स पर आवर है इस कार में 4.5 लीटर का V8 एंजिन है जो 600 होर्स पावर जनरेट करता है आपको बता द कि इस शांदार कार को बनाने का पूरा क्रेडिट इटालियन डिजाइन हाउस पिनिन फरीना को चाता है इसे 2013 में जिनीवा के एक मोटर शो में प्रिजेंट किया गया था तो अब आखिर आपको इसके दाम बता ही दे इस गाड़ी की कीमत 3 मिलियन अमेरिकन डॉलर्स यानी अब हम जिस कार की बात करेंगे वो बिजली के रफ़तार से चलती है जी हाँ इस कार की रफ़तार एतनी तेज है कि आप देखते ही रह जाएंगे और ये कार फुर हो जाएगी फ्रांस की एक कंपनी बुकाती आटोमोबिल्स SAS के जरीए बनाए गई बुकाती वेरॉन अब तक दुनिया में सबसे तेज चलने वाली कारों में आती है इस कार की स्पीड, मॉडल और फीचर्स देखके अच्छे अच्छो के होश उड़ जाए इस कार में 8 लीटर्स का W16 का इंजिन है और इसकी टॉप स्पीड 407 किलोमीटर्स पर आवर है इसकी इन खुबियों को देखते हुए इसे कार ओफ दे टेकेड और पैस कार अवार्ड भी मिला है ये गाड़ी इतनी अट्राक्टिव है कि इसकी डिमान को देखते हुए इसक लाइकन हाइपर स्पोर्ट एक ऐसी कार है जिसे आपने पहले भी देखा होगा हमारा मतलब है मूवी इसमें जी हाँ ये वही कार है जिसे इतनी बड़ी मूवी में किया गया हो उसका पॉपिलर होना तो वैसे भी बनता ही है ये कार 0 से 100 किलोमीटर्स केवल 2.8 सेकिंड में पिकप लेती है और इसकी हाई स्पीड 395 किलोमीटर्स पर आवर से भी उपर है इसके अंदर एक 3.7 लीटर ट्विन टवो चारजड फ्लाट 6 इंजन लगाया गया है जो इसकी स्पीड का में कारण है एक स्पीड कार होने की वज़े से इसमें सिर्फ दो ही खिड़की है इस का को सबसे पहले 2013 में कतर मोटर शो में देखा गया था और इसे डव्यो मोटर्स ने बनाया है इस कार की अभी तक 7 यूनिट्स ही बनाई गई है और ये दुनिया की सबसे बहतरीन कारों में से एक है चलिए आपको इसके प्राइस के बारे में बताते है जिसके लिए इस कार को जाना जाता है इस गाड़ी की कीमत 3.4 मिलियन डॉलर्स है यानी 26.14 करोड रुपए अब वैसे तो ये बहुत जादा महेंगी कार है लेकिन इसके कार नामों को देखके लगता है कि ये एक पैसा वसूल गाड़ी है हमारी इस लिस्ट में अब अगला नंबर है लेंबॉर्गीनी विनीनो का ये एक बहुत शांदार रेसिंग कार है जो दुनिया की सबसे महेंगी कारों में से एक है इस कार की हाई स्पीड इसे और भी खास बना देती है ये 750 PS 8400 रेवलुशन पर मिनिट की पावर पैदा करत है और इसकी टॉप स्पीड 221 माइल्स पर आवर है साथ ही इसके अंदर 6.5 लीटर V12 इंचन लगाया गया है ड्रैगन जैसी दिखने वाली ये गाड़ी अपने आप में ही यूनीक है पर अगर आप इस कार के मॉडल और फीचर्स पर अपना दिल हार गए हो तो पहले आपक कोई लेनी है तो देर कैसी अब ये गाड़ी किसी भी कार लवर को इंप्रेस करने के लिए एक दम परफिक्ट है ये गाड़ी इतनी खुबसूरत है कि एक मिनिट के लिए तो आपकी नजरे इस पर से हटेंगी ही नहीं ये एक हाइबरिट कार है जिसमें 6.5 लीटर्स वीट देता है इटली में लंबोगीनी के दुआरा बनाए गई ये कार देखते ही बनती है वैसे तो लंबोगीनी पूरी दुनिया में फेमस है पर इसके कुछ मॉडल्स हद से जादा भेतरीन है जिन में से ये भी एक है ये इस ब्राइंड के दुआरा बनाए गई पहली हाइबर इस लिस्ट में सभी गाडियों में एक महंगी कार ही है इसकी कीमत 3.6 मिलियन डॉलर्स है और भारत में इसकी कीमत लगभग 26 करोट से ज्यादा है कॉनिक्जेक्स CCXR ट्रिवीटा के सामने अच्छी अच्छी कारे भी फीकी पड़ जाती है ये किसी अक्शन कार से कम नजर नहीं आती और अगर आप इस कार से अपने फ्रेंड्स को इंप्रेस करने के बारे में सोच रहे है तो आपके लिए ये एक तम परफेक्ट कार है चलिए पहले आपको इसकी फीचर्स के बारे में बता दे इस कार का नाम दुनिया की सबसे महंगी कारों में आता है और इसकी महंगी होने की वज़र है इसके उपर की गई कोटिंग जो की हीरे में कारवन फाइबर शामिल करके की गई है जिसकी वज़र से इसकी चमक कभी न इसके अंदर 1,018 BHP पर 7,000 RPM की पावर देने वाला इंजिन लगाया गया है। अब इतनी शांदार कार को खरीदने का किसका मन नहीं करेगा। पर इतनी महंगी कार हराम आदमी के खरीदने की बस की बात नहीं है। इस कार की कीमत 4.8 मिलियन अमेरिकन डॉलर्स है यानी 32 करोड 54,16,000 रुपए। अब जिस कार में हीरे की कोटिंग की गई हो उस कार के लिए इतने पैसे मांगना तो एकदम वाजिब है बस। नमबर 4. मर्सिडीज मेबैक एकसेलिरो मर्सिडीज मेबैक एकसेलिरोट 2004 में बनी एक लगशिरी कार है। इसे ऐसे ही हर कोई नहीं खरीद पाता क्योंकि इसकी कीमत आसमान को छोने को तयार रहती है। ये किसी रॉयल कार से कम नहीं। ये एक हाई परफॉर्मेंस देने वाली गारी है। जिसे स्टोला ने डेमलर क्राइसलर के साथ क्लाबरेशन में बनाया था। इस गारी को 2005 में बर्लिन के टेंपो ड्रॉम में लॉंच किया गया था। इस कार में 690 होट्सपावर का ट्विन टर्बो चार्ज इंजिन है। इस कार की मैक्सिम स्पीड 351 किलोमीटर्स पर आवर है। साथ ही इस कार की खा 61.51 करोट्स की. नमबर 3 बुगाटी शिरॉन बुगाटी की हिस्ट्री में शिरॉन सुपर स्पोर्ट्स कार में अब तक की सबसे फास्टेस्ट, बावफुल और एक्स्क्लूजिफ प्रोडक्शन है। इस कार का डिजाइन, इनोवेशन टेकनोलोजी और आईकॉनिक इस कार की मैक्सिम स्पीड 378 किलोमीटर्स परावर है। इस कार की इंटीरियर डिजाइन भी काफी खुबसूरत है। इसकी कीमत 2.5 मिलियन अमेरिकन डॉलर्स है, यानी 17 करोट से भी ज्यादा। अब अगर ये कार आपके बजट में हो, तो हम आपको ये कार लेने के लिए जरूर सजिस्ट करेंगे। अब हम जिस कार के बारे में आपको बताएंगे, शाद इसकी कीमत आपको सोच में डाल दे। पर एक कीमत इस कार के लिए पैसा वसूर ही माना जाएगा। इस कार को पूरी दुनिया के लोग खरीदने के बारे में सोचते हैं, पर इसकी कीमत को देखते हुए वो पीछे हट जाते है चलिए पहले इस गाड़ी के बारे में कुछ बात कर ले ये कार अपनी लक्जिरी के लिए जानी जाती है इसमें 6.75 लीटर्स का V12 पावर ट्रेन इंजिन है जो 453 होर्स पावर देता है रॉल्स रोईस स्वेप टेल एक बहुत जादा श साब से तयार किया जाता है लेकिन आपको बता दे कि ये कार भारत में अभी मुकेशंबानी के पास भी है अब आप इस बात से इसकी रोयल्टी का पता लगा लीजिए वैसे इस कार की कीमत लगभग 98 करोड 20,92,150 रुपए है अब इस कार को आप चाहे तो most expensive कार का भी खिता अब दे सकते है नम्मो वान बुगाटी लावुटो नुवा और आखिर इतने इंतजार के बाद आ ही गई काफी लोगों की ड्रीम कार इस कार के बारे में जितनी बाते की जाए कम होंगी क्योंकि इस कार ने अपने प्राइस से बड़े बड़े अमीर लोगों को इसे इसकी खूबियों का अंदाजा इससे लगाया जा सकता है कि बुगाटी इस कार की सिर्फ 10 यूनिट्स ही बनाएगी इसकी रफतार 380 किलोमेटर्स पर आवर है बुगाटी ने इस कार में उसी इंजिन का इस्तमाल किया है जो बुगाटी शेरॉन में किया गया था इस कार का वील बेस थोड़ा जादा है जो कि कार के अंदर भेतर स्पेस देता है बुगाटी लाव उट्यो न्यूआ में कमपनी ने 6 एक्जॉस्ट यानिकी सालेंसर्स का यूज किया है साथ ही इस में 7-speed dual-clutch transmission gear box भी दिया गया है तो देखा आपने दुनिया में महेंगी और अंदार कार कौन सी लगी तो आज के लिए बस इतना ही मिलते है अगली वीडियो में जाने से पहले आप इस वीडियो को लाइक, कॉमेंट और शेयर करना ना भूले और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द कर ले ताकि हमारी सारी वीडियो आप तक सबसे पहले पहुँच सके